Hey guys, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम लोग ग्राम सचिवालय भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखते रहिएगा। अगर आप BTC BEd के छात्र हैं तो भी आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी गांव से बिलोंग करते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, आपको काफ़ी जानकारी मिलने वाली। इस वीडियो में सिर्फ पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती के बारे में नहीं बताने वाला हूं, साथ में मनरेगा मेट हो गई, शौचालय केयर टेकर हो गई, बीसी सखी हो गई, इन सब के बारे में जानकारी आपको आज की एक ही वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। अगर आप BTC BED करने जा रहे हैं तो भी देख लीजिएगा, आप BTC BED कर चुके हैं तो आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी ये हो सकती है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट जरूर देखिएगा, ठीक है। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको उत्तर प्रदेश से रिलेटेड सारी न्यूज़ तो मिलती मिलती, साथ में BTC BED हो गई, शिक्षक भर्ती हो गई, इन सब से रिलेटेड न्यूज़ मिलती है। आपके लाभ की खबरें यहाँ पर दिखाई जाती हैं, ठीक है। आपके लाभ की खबरें आप जिससे फ़ायदा ले सकते हैं वैसी खबरें हम बनाते हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखा करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम आपके लिए इतनी मेहनत से रिसर्च करके वीडियो लगातार प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वीडियो को एक लाइक तो कर ही दीजिए। तो उम्मीद है आपने लाइक कर दिया होगा, जिसका दिल बड़ा होता है वही लाइक करता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि ग्राम सचिवालय भर्ती आखिर क्या आई है और इसमें कैसे आवेदन करना है, क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, इसमें किस योग्यता के आधार पर रखी जाएंगे, आप किस योग्यता के आधार पर रखे जाएंगे और BED BTC छात्रों के लिए किस तरह इंपॉर्टेंट। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एक लाख से ज़्यादा को मानदेय पर रोजगार देने की तैयारी। देखिए, योगी सरकार की कैबिनेट बैठक हुई अभी हाल ही में, आप लोग जानते हैं, उसमें उन्होंने एक लाख से ज़्यादा को मानदेय पर रोजगार देने की तैयारी यहाँ पर बना चुके हैं। और आप लोग जानते हैं जैसा कि कैबिनेट की बैठक में उन्होंने निर्णय लिया था कि अब ग्राम में, हर ग्राम में सचिवालय सचिवालय बनेगा और साथ में हर ग्राम सचिवालय में एक बीसी सखी, एक पंचायत सहायक और एक कंप्यूटर ऑपरेटर रखे जाएंगे। साथ में आपको बता दूं कि अब जो है मनरेगा मेट की भी नियुक्ति हो रही है। मनरेगा मेट क्या होता है? जो मनरेगा में जो श्रमिक काम करते हैं उनका जो है हाजिरी लगाना, उनका जो है बस दे मतलब देखना उनका कौन काम कर रहा है, कहाँ काम हो रहा है, ये सब चीज़ें मतलब ऊपर से जांच करना जो है मनरेगा मेट का काम होता है। साथ में जो शौचालय बनेगा आपके सचिवालय में, उसका केयर टेकर के रूप में भी काम आने वाला है, काम आ गया है, ठीक है। अब इस काम में क्या क्या लगने वाला है, कैसे कैसे होने वाला है, इसके बारे में थोड़ी और डिटेल में चर्चा करते हैं। चलिए ठीक है, चलिए शुरू करते हैं फिर। तो अगर आप BTC BED के स्टूडेंट हैं तो आप समझ लीजिए कि भर्ती, शिक्षक भर्ती इतना जल्दी नहीं निकलती। अभी 2017 बैच वालों को आपने देखा, इतनी लाठी उन पर पड़ी बरसाई गई, इतना मतलब भगदड़ मचाया गया, उसके बाद भी अभी भर्ती नहीं निकली। तो ऐसे में भर्ती निकलने में काफ़ी समय लग जाता है। तब तक के लिए अगर आप BTC BED पास कर लिए हैं तब तक के लिए नौकरी कर सकते हैं। अगर BTC BED करने जा रहे हैं और आपकी मतलब स्थिति ऐसी है कि मतलब आपको बस नौकरी जल्द से जल्द चाहिए तो आप इन चीज़ों के बारे में समझ सकते हैं, सोच सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें मैं पहले पहले ही क्लियर कर दूँ, ठीक है, ताकि जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट मतलब जल्दी नौकरी पाना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पर मौके दिए गए हैं। पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती तो समझ लीजिए एकदम Golden Chance है उन लोगों के लिए, ठीक है। और पहले हम शुरू करते हैं मनरेगा मेट से। तो यहाँ पर मनरेगा मेट में देखिए आठ हज़ार चार सौ रुपये महीने तनख्वाहें दिए जाएंगे और भी बढ़ाए जाएंगे, इससे अधिक ही दिया जाएगा, इससे कम नहीं दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आठ हज़ार चार सौ रुपये महीने से अधिक मानदेय दिया जाएगा, मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है। तो आठ हज़ार चार सौ रुपये इसमें मानदेय दिए जाएंगे और आपको पचास श्रमिकों का आपको हाजिरी लगाना होगा, उनका जो है कार्य को देखना होगा कैसे कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं कि नहीं, बस इतना काम रहेगा आपको। और ये जो है भर्ती आपके ग्राम में होगी, आप स्वयं सहायता समूह बनाकर जुड़ेंगे उससे, फिर इसके बाद अपने ब्लॉक में जाएंगे, बी एम एम से कांटेक्ट करेंगे, वहाँ से आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। और पैंतीस हज़ार जो महिलाओं को शौचालय जो मिलने वाला है वो भी आपके स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को ही मिलने वाला है। तो स्वयं सहायता समूह से पहले जुड़ जाइएगा अगर आप इन चीज़ों के लाभ लेना चाहते हैं तो। लेकिन पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर में कोई समूह की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें दसवीं बारहवीं के मार्कशीट और अगर आप कोई कंप्यूटर डिप्लोमा किए हैं तो उसी के आधार पर यहाँ पर निर्णय लिया जाएगा और उसी के आधार पर यहाँ पर नियुक्ति होगी पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर की, जो कि काफ़ी अच्छी नियुक्ति है। आपको बता दूं कि सिर्फ आपको कंप्यूटर चलाना होगा, डाटा एंट्री करनी होगी, यही सब मतलब काम होगा अपने सचिवालय, ग्राम सचिवालय में बैठकर। तो बहुत ही अच्छी नौकरी एक तरह से कह दीजिए, कह लीजिए कि बहुत ही अच्छी नौकरी है। अगर आप BTC BEd पास कर लिए हैं तब तो आपके लिए इतनी बेहतरीन मौका है कि आप अपना वो भी करिए, कंप्यूटर ऑपरेटर जॉब भी करिए और साथ में अपनी तैयारी भी करते रहिए, जो कि काफ़ी अच्छा मौका है। यहाँ पर आपको बता दूँ बहुत ही अच्छा मौका है, ठीक है। और जो लोग BED BTC करने जा रहे हैं, अगर वो ऐसा सोचते हैं कि हमारे बस की नहीं है, मतलब हमें बहुत जल्दी नौकरी चाहिए, हमारे पास की यूपी टेट नहीं है, उतना टाइम नहीं है हमारे पास, उतना इंतज़ार करने का समय नहीं है, तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छी नौकरी है ये, ठीक है। यहाँ पर बताइए आंगनवाड़ी भर्ती आई थी, उसमें जो BED एमटेक की हुई जो अभ्यर्थी थी, एम टेक की हुई, उन्होंने यहाँ पर अप्लाई किया था फॉर्म, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आवेदन देखने को मिल जाते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कोई भी आपका अभी डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, हम आपके लिए जल्द जल्द से जल्द उस पर वीडियो बना देंगे। बस जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।